बस एक बार विटामिन ई के कैप्सूल में इसे मिलाकर लगा लीजिए, आपकी जिद्दी से जिद्दी pigmentation हो जाएगी ख़त्म जड़ से सेवन डेज़ में। तो चलिए बनाते हैं।
हेलो गाइस नमस्ते, ब्यूटी विद मोनिका चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब लोग बताइए, आप सब लोग कैसे हैं? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज की रेमेडी है pigmentation के लिए, jhaiyan, pigmentation, दाग धब्बे और झुर्रियों के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है, क्योंकि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो गर्मियों के हिसाब से मैं आपको आज की रेमेडी बताऊंगी कि आपको गर्मियों में किस तरह अपने pigmentation, jhaiyan, दाग धब्बों पर काम करना है। बहुत ही अच्छी रेमेडी है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करती है और बहुत ही अमेजिंग उसके रिजल्ट हैं। तो जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगी वैसे वैसे आपको फॉलो करना है। और साथ ही साथ एक आपको ड्रिंक बताऊंगी, वो भी आपको रेगुलर पीनी है। अगर आपको अपनी झाइयाँ ख़त्म करनी है तो आप अपनी डाइट में यानी कि अपनी सुबह की मॉर्निंग में उसको शामिल कर लें और वो आपको ज़रूर पीनी है। तो मैं ज़रूर बताऊंगी कि मैं ही जो जो ड्रिंक मैं आपको बताऊंगी वही आपको पीनी है। तो चलिए बनाते हैं। लेकिन अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और रेमेडी बहुत अच्छी है, इसकी बिल्कुल ना करें, फुल वॉच करें, आपको बहुत ही हंड्रेड मतलब बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा हंड्रेड परसेंट। और गर्मियों के लिए है, कितनी भी ज़्यादा मतलब डार्क से डार्क pigmentation हो, झाइयाँ हो, सब खत्म हो जाएगी इस रेमेडी से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको बनाते हैं और आपको क्या क्या लेना है सारी चीज़ आपके घर में मिल जाएगी, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले इस रेमेडी के लिए चाहिएगा हमें रॉ मिल्क। अगर रॉ मिल्क नहीं है तो आप बॉइल्ड मिल्क भी ले सकते हैं, या फिर अगर आपको दूध सूट करता है तो दूध लें, अगर नहीं सूट करता है तो आप यहाँ पर दही ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया तीन चम्मच के करीब दूध। अब अब इसमें हम डालेंगे दूसरी चीज़ जो डालेंगे वो है विटामिन ई का कैप्सूल। तो एक कैप्सूल आपको इसमें इसमें ऐड कर देना है। किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा, बिल्कुल भी महंगा पत्ता नहीं आता है, बहुत सस्ता मिल जाता है। और इसके जो फ़ायदे हैं ना वो आप जानकर ही हैरान हो जाएंगे। और तीसरी चीज़ डाल दिया मैंने इसमें मुल्तानी मिट्टी का पाउडर। तो बस इसको हमने इतना ही बनाया क्योंकि हम इसे फेस पे अप्लाई करेंगे तो ज़्यादा नहीं बनाया, थोड़ा सा बना लेंगे बस। और इसको आप हफ्ते में दो बार करेंगे तो आपकी jhaiyan, pigmentation बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी जड़ से। बस अब इसको मिक्स कर लेंगे। अब चलिए इसको लगाना कैसे और फिर इसको हटाना कैसे है, दोनों ही तरीके बहुत अलग हैं। तो वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, फुल वॉच करेंगे। तो बस आपको आपका चेहरा बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, धुला हुआ यानी कि, और उसके बाद आपको अपने फेस पर इसे कर लेना है अप्लाई। अप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, इसको पंद्रह मिनट के लिए यानी कि जब तक ये सूख ना जाएगा तब तक आप उसको छोड़े रखेंगे और इसको पूरा ड्राई कर लेंगे। तो देखिए इसको मैं लगा कर छोड़ दूँगी और साथ ही साथ आपको फ़ायदे बता देती हूँ। तो देखिए मुल्तानी मिट्टी जो होती है हमारे रंग को बहुत ज़्यादा साफ़ करती है, ऑयली स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। अगर किसी की ऑयली स्किन है तो ऑयल को कंट्रोल करती है और पिंपल्स वगैरह से भी छुटकारा हमें दिलाती है। और दूध का तो आपको पता ही है, दूध में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो कि हमारी स्किन को साफ़ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो देखिए पंद्रह मिनट बाद हो चुके हैं और इसको हम अब इसे छुटाना कैसा है तो आपको लेना है फिर से वही दूध।
जो भी आप ले रहे हैं दूध या दही, तो दूध लेंगे और थोड़ा-थोड़ा हाथों पर लगाएंगे और इसको हल्के-हल्के हाथों से आपको मसाज कर कर इसे इसी तरह से हटाना है। तो आपको ऐसा नहीं है कि इसे अभी वॉश करना है, नहीं, पहले आपको मसाज करनी है, हल-, हल-, मतलब अच्छे से हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है और आप देखेंगे मेरा चेहरा एकदम खिल उठेगा। अगर आप इसे हफ्ते में 2 बार करते हैं ना तो यकीन मानिए आपकी pigmentation बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपकी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लो करेगी कि आप खुद कहेंगे कि आपने वाह भाई वाह क्या रेमेडी बताई थी। तो बस इसी तरह से आपको दूध लगाते हुए इसको हटाना है और 2-3 मिनट तक मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आप इसको फिर वॉश कर सकते हैं। तो देखिए अब हो गई है मसाज, अब मैं कर दूंगी क्लीन। आप चाहें तो डायरेक्ट वॉश भी करके आ सकते हैं, लेकिन मुझे आपको दिखाना था तो इसलिए मैं अपने, अ, छोटे टॉवल से इसको वॉश कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं चेहरा कितना खिल उठा है, एकदम से साफ़ हो गया है। तो बस इसको क्लीन करने के बाद अब हम करेंगे इसमें सेकंड स्टेप। तो मैं फिर से बोलूँगी वीडियो को छोड़कर ना जाएं, सेकंड स्टेप देखें, बहुत ज़रूरी है। जिन लोगों के pigmentation jhaiyan है ना उनके लिए तो बहुत ही ज़रूरी रेमेडी है और आप ट्राई करना, बहुत अच्छा इससे फ़ायदा मिलेगा। तो बस यहाँ पर ले लिया हमने फिर से दूध और इसमें डालेंगे हम एक फिर से विटामिन ई का कैप्सूल। बस अब इन दोनों को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब करेंगे हम इससे मसाज अपने चेहरे पर। तो आपको अच्छे से मिक्स करने के बाद चेहरे पर करनी है इस तरह से मसाज और 2-3 मिनट तक मसाज करेंगे तो चेहरा सारा अब्जॉर्ब कर लेगा दूध और ऑयल को विटामिन ई के। आप चाहें तो अपने चेहरे को इसी तरह से रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा चिपचिपा लग रहा है तो आप 2 घंटे बाद अपना चेहरा वॉश कर लें। और ये मैं रात के समय कर रही हूँ तो मैं इसको लगा रहने दूँगी और सुबह को इतनी खिली खिली स्किन निकलती है कि क्या ही बताऊँ, बहुत ही अच्छी सॉफ्ट सॉफ्ट। तो बस इसको इस तरह से मसाज करनी है और छोड़ देना है चेहरे पर और बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट है रिजल्ट है और आप देखेंगे चेहरा एकदम शाइनी और ग्लो कर रहा है। तो I hope आपको ये रेमेडी अच्छी लगे। अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें
और इसी तरह अपना प्यार बनाए रखें। बाय बाय, फिर मिलूंगी नेक्स्ट टाइम।